जय हिंद, नमस्ते, जय माता दी और जय भारत। और टॉरस, आपका स्वागत है आपकी मंथली प्रेडिक्शंस में। आज बात करेंगे हम मई का महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है। सन मून राइजिंग जैसे भी मतलब आपका असेंडेंट है या सनशाइन है या मून साइन है, जैसे भी आप सन साइन <laughs> कनेक्ट करते हैं टॉरस के साथ यानी वृषभ राशि के साथ, उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। बात करेंगे ओवरऑल एनर्जी कैसी रहने वाली है, थीम क्या है, आ, क्या होने वाला है मंथ में, और गाइडेंस क्या है आपके लिए, और कोई खास चीज़ें जिनका जो डिवाइन की तरफ से आपका मैसेज है या जिसका आपको ध्यान रखना है, और डेट्स खास। तो लेट्स सी, सबसे पहले देख लेते हैं ओवरऑल आपका गाइडिंग एनर्जी, ओवरआर्चिंग एनर्जी जो है मंथ की, मई के महीने की, वो कैसी रहने वाली है। और ऑलमोस्ट <laughs> सारे कार्ड्स गिर गए। उम्मीद करती हूँ कि आपने मार्च की वीडियोस जो हैं, अप्रैल की वीडियोस जो हैं वो पूरी देखी हो, नहीं देखी होंगी तो देख लीजिएगा, और आपके साथ कैसे रेजोनेट कर रही हैं वो ज़रूर बताइएगा, कर रही हैं नहीं कर रही हैं। सो लेट्स सी, टॉरस के लिए, वृषभ राशि के लिए कैसा रहने वाला है मई का महीना। ओवर आर्चिंग एनर्जी मई के महीने की। Okay, so wow, first card we have. अब लेट्स सी कि और क्या क्या होने वाला है आपका हेल्थ, वेल्थ, मनी, Destiny, उस सब एनर्जीज में क्या होने वाला है। और टॉरस वृषभ राशि, राधे Krishna, ओ गॉड, ओके, काफ़ी कुछ लग रहा है आपकी लाइफ में बदलने वाला है इस महीने। और वैसे भी वृषभ राशि के लिए कुछ एनर्जीज थोड़ी अलग हैं, जैसे मैं देख रही हूँ पिछले कुछ महीनों से। देर आर थिंग्स जो अलग हैं उनके लिए, एंड अगर समय का फ़ायदा उठाएं तो काफ़ी कुछ अच्छा जो है वो कर सकते हैं। सो लेट्स सी गाइडेंस क्या है उनके लिए, वृषभ राशि के लिए गाइडेंस क्या है। ओके, और इसमें आपके लिए मेडिटेशन भी होगी इस महीने की, सो that आप एक प्रॉपर तरीके से मेडिटेट कर पाएँ और वहाँ से आपको गाइडेंस भी मिल पाए। वृषभ राशि, क्या एंजल्स गाइड्स बोलना चाहते हैं? Special attention. Okay okay, so let's start. वृषभ राशि के लिए सबसे पहले जो आपकी ओवर आर्चिंग एनर्जी आई है, ओवरऑल एनर्जी आई है, वो हैंग्ड मैन, त्याग की एनर्जी आई है। त्याग का कार्ड या हैंग्ड मैन की एनर्जी नंबर ट्वेल्व की एनर्जी होती है। और ये जो एनर्जी है ये कहीं ना कहीं इंडिकेशन देती है जहां पर आप awekening की तरफ जा रहे हो, या फिर आपको देखना है कि लाइफ के कौन कौन से ऐसे एरियाज हैं जहां पर आपने अपने आप को स्टक करके रखा है, अपने आप को हैंग करके रखा है, या जहां पर आप अपने आप को परेशान कर रहे हो मेंटली, इमोशनली, फिजिकली, या जहां पर आपको लग रहा है कि एनर्जी जो है वो स्टक हो गई है, वो मूव नहीं हो पा रही है। आप इस चीज़ को दो तरह से देख सकते हैं। अगर आप यहाँ पर एक देखें तो टहनी सी है और उस टहनी से ये एक रस्सी है जो नीचे आकर लटकी हुई है। अगर आप इसको एक तरह से देखें तो एंकर की तरह भी देख सकते हैं कि इस रस्सी की दूसरी तरफ शायद बोट है और ये रस्सी यहाँ पर बीच में अटकी है, तो वो बोट जो है वो स्टेबल है, वो आगे नहीं जा रही है, तो उस तरह से भी देख सकते हैं। एक तरह से ये फांसी के फंदे की तरह भी लगता है। एक तरह से ये एनर्जी जो है ये किसी चीज़ के कहीं स्टक होने की एनर्जी भी लगती है। और because यहाँ पर बहुत सारा धागा जो है बंधा हुआ है, तो अगर रस्सी खींचेगी भी तो यहाँ से वो बाहर नहीं निकलेगा, तो स्टक एनर्जी। तो लाइफ में कौन सा एरिया है जहाँ पर आप स्टक हो, लाइफ में कौन सा एरिया है जहाँ पर आप मूव नहीं कर पा रहे हो, लाइफ में कौन सा एरिया है जहाँ पर आपको अपने आप को ग्राउंड करना है, लाइफ में कौन सा एरिया है जहाँ पर अपने आप को आपको बैलेंस करना है, ये आपने इस महीने ज़रूर देखना है। इस पे इस महीने ज़रूर आपने फोकस करना है, क्योंकि ये फोकस जो है, ये जो त्याग है, ये जो लेट गो है, ये जो फिगर आउट करना है, ये आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट देने वाला है, क्योंकि ये awekening की तरफ जाने की एनर्जी भी होती है। अब आपके कार्ड्स देखें, ओवरऑल एनर्जी जो है तो यहाँ पर मतलब हेल्थ, वेल्थ, लव, Destiny, तो यहाँ पर टू ऑफ पेंटिकल जगलिंग की एनर्जी और जगलिंग के बाद रिसोर्सेज के आने की एनर्जी जो है दिखाई देती है क्लियर। तो यहाँ पर लगता है कि किसी चीज़ को लेकर आप जगल कर रहे थे और वो जगलिंग खत्म हुई और जगलिंग के बाद आपके पास काफ़ी सारे रिसोर्सेज जो हैं वो एक साथ फ्लो किए। उसके बाद टेन ऑफ सोर्ड्स है जो कि एक्चुअली एक फेज के एंड की एनर्जी होती है। कई बार हेल्थ इश्यूज या हेल्थ सिचुएशंस या Surgery की एनर्जी जो है वो भी इंडिकेट करता है टेन ऑफ सोर्ड्स, क्योंकि टेन ऑफ सोर्ड्स उसके बैक के पीछे सोर्ड्स लगी हैं। अगर आप ध्यान से देखें तो मैं थोड़ा सा लाइट एडजस्ट कर रही थी और लेकिन वो एक बुक पढ़ रही है चुपचाप लेट कर। तो ये रेस्ट की एनर्जी, थोड़ा सा वेट करने की एनर्जी, थोड़ा सा कई बार Surgery की एनर्जी भी इंडिकेट करता है। And it is like take rest because more work is coming your way, क्योंकि यहाँ पर पेंटिक एट ऑफ पेंटिकल की एनर्जी है जो काफ़ी सारी चीज़ें जो है बना रहा है और एक तरह से वॉर रिलेटेड चीज़ें जो है बन रही हैं यहाँ पर। नेक्स्ट कार्ड जो है वो फोर ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। फोर ऑफ सोर्ड्स फिर से वेट करने की एनर्जी, स्टक महसूस करने की एनर्जी पर अगर आप देखें तो इसके हाथों में दोनों हाथ बंधे हुए हैं और इसको एक जगह पर रखा गया है और वो काफ़ी ज़्यादा स्टक महसूस कर रहा है और ऊपर से एक एक्स की तरह कोई चीज़ है जो उसके ऊपर गिरने वाली है। तो लिटरली वो एनर्जी हैंग्ड मैन की एनर्जी के साथ कम्प्लीटली कनेक्ट करती है कि कौन सा ऐसा एरिया है आपके लाइफ में जहाँ पर आप बहुत मेहनत कर सकते हो, जहाँ पर आप बहुत अच्छे रिजल्ट्स जो हैं वो ला सकते हो, लेकिन आप अपने आप को इमोशनली स्टक रखे रखे हुए हो। तो ये महीना जो है ये कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली आपके लिए एनर्जी लेकर आएगा, जहाँ पर आपको अपनी लाइफ को रीवैल्यूएट करना है, अपनी चीज़ों को रीवैल्यूएट करना है, अपने थॉट सिस्टम को रीवैल्यूएट करना है। आपको देखना है कि वो कौन सा एरिया है जहाँ पर आप फियरफुल हो, जहाँ पर आप स्टक हो, जहाँ पर आपको लेट गो करना है, जहाँ पर आपको अपने आप के ऊपर Work करना है, क्योंकि वहीं से आपके लिए एक नई शुरुआत होगी, एक नई बिगिनिंग होगी। और अगर मैं आ, पहले ये भी देख लेते हैं तो यहाँ पर एल्डर की एनर्जी आई है, ब्यूटीफुल एनर्जी है और यहाँ पर एनिमल्स हैं और ये एक गाइड की एनर्जी या एक सपोर्ट सिस्टम की एनर्जी, जो एल्डर्स हमसे बड़े होते हैं वो हमें गाइड करते हैं, एक सपोर्ट सिस्टम होते हैं हमारा, उसकी एनर्जी दिखती है। एनीवेज पहले हम देख लेते हैं, फिर हम लास्ट कार्ड देखेंगे। तो आपका, अगर मैं सबसे पहले आपके हेल्थ के पर्सपेक्टिव से बोलूँ तो एक तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको अपनी हेल्थ का खास ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ Surgery की एनर्जी बहुत क्लियर मुझे इंडिकेट हो रही है। तो आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि किसी ना किसी Surgery की पॉसिबिलिटी बन सकती है, किसी ना किसी तरह की Surgery हो सकती है, किसी ना किसी तरह का हेल्थ इशू हो सकता है। But but having said that आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि दो चीज़ें हैं यहाँ पर। एक ये है कि अगर आप अपने ऊपर, अपने आप को रेस्ट देंगे, अपने आप को आराम देंगे, अपने ऊपर काम करेंगे, अपनी हेल्थ को इम्प्रूव करने के ऊपर काम करेंगे, तो हो सकता है कि ये Surgery अवॉइडेबल हो। दूसरा, अगर होती भी है Surgery तो कोई ऐसा पार्ट बॉडी का, कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसा ऑर्गन, कोई ऐसा आ, कोई ऐसा फंक्शन जो सही से नहीं हो रहा था और जिसको लेट गो करना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, उस पॉइंट ऑफ व्यू से होगी और उसके बाद एक फ्लो जो है वो आ, सही चल पड़ेगा आपकी बॉडी में। तो मुझे कहीं ना कहीं ना ब्लॉकेज की एनर्जी दिखाई दे रही है टॉरस हेल्थ के पर्सपेक्टिव से। हार्ट में ब्लॉकेज हो सकती है, आर्टरीज में ब्लॉकेज हो सकती है, कहीं कोई आ, कोई किसी ऑर्गन की फंक्शनिंग में कोई ब्लॉकेज हो जाए तो उस तरह की मुझे ब्लॉकेज की एनर्जी दिखाई दे रही है। बट जिस तरह के कार्ड्स हैं, एक क्लियर इंडिकेशन है कि घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ब्लॉकेज क्लियर हो जाएगी और अब ब्लॉकेज क्लियर होगी जैसे ही तो फ्लो जो है वो नॉर्मल हो जाएगा। हाँ, टेम्परेरली आपको अपने ऊपर काम करना पड़ेगा, टेम्परेरली थोड़ी सी आइसोलेशन भी होगी, टेम्परेरली थोड़ा सा लो फील करना या थोड़ा सा स्टक फील करना वो हो सकता है। बट अगर आप खुद पे ध्यान देखें, अपने इमोशंस को बैलेंस रखेंगे तो आपके आसपास गाइड्स हैं, एनर्जीज हैं और आपको इस सारे फेज से बाहर निकलना जो है वो बहुत आसान हो जाएगा और आपके लिए ज़रूरी भी होगा, क्योंकि हो सकता है कि कोई हेल्थ इशू अंदर अंदर चल रहा हो पर आपको उसका आइडिया ही ना हो और फिर अचानक से आइडिया हो तो उस, उसकी पॉसिबिलिटी बनती है। अगर Surgery नहीं है, अगर नॉट नेसेसरीली सारे टॉरस की दुनिया में Surgery हो जाएगी, राइट? सो अगर Surgery नहीं है, दिस कुड ऑल्सो मीन जहाँ पर आपको थोड़ा सा मेंटल, इमोशनल और फिजिकल तीनों तरह का रेस्ट चाहिए। तो थोड़ा सा आ, कोई बुक पढ़िए, कोई कहीं गार्डन में बैठिए, कहीं कोई अपने माइंड को, अपने थॉट को, आ, अपने आप को आराम दीजिए। और ये थोड़ी सी ऐसी एनर्जी है जहाँ पर आपको लिटरली बाकी सब छोड़कर थोड़ी देर के लिए अपने आप को आराम देना है और फिर जो आपके डिज़ायर्स हैं, जो आपके थॉट्स हैं, जो आप अपने लव्ड वंस के साथ समय बिताना चाहते हो, जो भी आप अपने आप को एक्सप्रेस करना चाहते हो वो आपने एक्सप्रेस करना है। और इफ आई एम राइट तो नेक्स्ट लास्ट मंथ मतलब मार्च के महीने में भी आपके लिए एक्सप्रेशन की एनर्जी आई है कि एक्सप्रेस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जो भी माइंड में थॉट्स हैं उनको एक्सप्रेस ज़रूर कीजिए, आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगी।
अब बात करते हैं आपके रिलेशनशिप्स की। तो रिलेशनशिप्स के पर्सपेक्टिव से मुझे थोड़ा यहाँ पर ना अलोन फीलिंग ज़्यादा स्ट्रांग दिखाई दे रही है। मतलब मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा हो सकता है कि रिलेशनशिप्स में आ, कुछ ऐसा हो जहाँ पर आपका आपके घर वाले फैमिली पार्टनर कोई आपसे दूर हो या और ये मुझे सेपरेशन की तरह भी नहीं दिखाई दे रहा है ये मुझे एंड ऑफ मैरिज या घर में किसी तरह का झगड़ा उस तरह से भी नहीं दिखाई दे रहा है। It is like a journey it is like जहाँ पर आपकी फैमिली फैमिली मेंबर्स जो हैं वो थोड़े समय से समय के लिए आपसे दूर जाएं और इसकी वजह से आप थोड़ा सेक्लूडेड थोड़ा अकेला थोड़ा अपने आप में स्टक महसूस करो या काम की वजह से आपको कहीं जाना पड़े जिसके कारण आप फैमिली मेंबर्स के साथ कम्प्लीटली अटैच ना हो। हो सकता है किसी का बर्थडे मिस हो जाए किसी का और May Taurus का बर्थडे मंथ भी होता है तो हाँ मई का टॉरस का बर्थडे मंथ होता है तो हैप्पी बर्थडे टॉरस। और लेकिन हो सकता है कि आप मिस करो फैमिली को हो सकता है अपने अपने लव्ड वंस को मिस करो तो जब भी ऐसा हो तो आपने फ़ोन उठाना है और बात करनी है अपने इमोशंस को फ्लो करना है अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करना है अपने आप में स्टक नहीं महसूस करना है नेगेटिव नहीं महसूस करना है क्योंकि काम को लेकर किसी तरह का क्योंकि काम की एनर्जी बहुत स्ट्रांग है तो पढ़ाई काम कोई प्रोजेक्ट कोई Work कोई प्रोजेक्ट रिलेटेड ट्रैवल कोई मनी गेन के लिए ट्रैवल कोई बिजनेस रिलेटेड ट्रैवल मूवमेंट जहाँ पे फैमिली से थोड़ा सा दूर रहना पड़े वो मुझे बहुत स्ट्रांगली दिखाई दे रही है टॉरस के लिए। अब बात करते हैं आपके करियर की। तो करियर के पर्सपेक्टिव से आ, मुझे डेफिनेटली गेन की एनर्जी दिखाई दे रही है। Work बढ़ेगा लेकिन Work गेन भी लेकर आएगा। Uh, सबसे पहले तो अगर किसी टास्क को लेकर किसी काम को लेकर आप जगल कर रहे थे किसी प्रोजेक्ट को लेकर जगल कर रहे थे कहीं कोई मनी सिचुएशन को लेकर जगल कर रहे थे कहीं जॉब्स को लेकर जगल कर रहे थे तो अचानक से ना एक फ्लो आपकी तरफ आएगा। मतलब अचानक से नई अपॉर्चुनिटीज ग्रोथ मनी रिसोर्सेज सब कुछ अचानक से आपकी तरफ फ्लो आने वाला है। और आपके लिए एडवाइस क्या है? आपके लिए एडवाइस है कि आपने अपने आप को इस फ्लो के साथ आगे लेकर जाना है मेहनत करते हुए। तो आपने मेहनत का रास्ता चुनना है, थोड़ा सा आराम से बैठ कर इवेलुएट करना है, नई अपॉर्चुनिटी है इवेलुएट करना है आपके लिए कैसी रहेगी, आगे क्या होगा, कितना काम करना पड़ेगा। हो सकता है टेम्परेरीली चेंज ऑफ प्लेस हो जहां पर आपको अपनी फैमिली से अलग रहना पड़े, अकेला रहना पड़े। हो सकता है आप टेम्परेरीली थोड़ा सा स्टक भी महसूस करें कि ये तलवार मेरे ऊपर लटक गई है, बट अगर आप फोकस्ड रहेंगे, अगर आप मेहनत करेंगे, अगर आप काम करेंगे तो रिजल्ट्स जो है वो डेफिनेटली फिनोमिनल होंगे, पॉजिटिव होंगे। हाँ, उसके लिए डेफिनेटली कुछ let go करना पड़ेगा। तो करियर में मुझे ऐसा लगता है जैसे कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ेगा, which means that वक्त शायद ज़्यादा देना पड़ेगा अपने काम को, और उसकी वजह से थोड़ा स्ट्रेस भी हो सकता है और थोड़ा फैमिली के साथ समय कम व्यतीत करना मिले ये भी हो सकता है। अपने आप को ओवर इमोशनल नहीं करना है, बट एक बार जब वो फ्लो जो है वो पूरा हो जाएगा तो आपको डेफिनेटली वहां से कुछ अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, कुछ अच्छी एनर्जीज मिलेंगी।
हेल्थ हमने बोल दिया, रिलेशनशिप हो गया, करियर हो गया, मनी, मनी के पर्सपेक्टिव से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं लग रही है। तो मनी के पर्सपेक्टिव से मनी कार्ड्स बहुत अच्छे हैं आपके। नाइन ऑफ पेंटिकल है, टू ऑफ पेंटिकल है, शुरू में मंथ के थोड़ी सी जगलिंग हो सकती है, लेकिन नाइन ऑफ पेंटिकल है, अबंडेंस की एनर्जी होती है। नाइन ऑफ नहीं, क्वीन ऑफ पेंटिकल है, अबंडेंस की एनर्जी होती है। क्वीन जो है वो एक्चुअली एकदम फ्लो के साथ वो पूरी बास्केट उसने um, आपकी तरफ uh, डाल दी है और उसमें सब कुछ है जो आपको चाहिए, नर्चरिंग, रिसोर्सेज, मनी, सब कुछ है आपके पास। तो मनी की एनर्जी जो है वो बहुत अच्छी, फोर ऑफ पेंटिकल है, थ्री एट ऑफ पेंटिकल है, थ्री ऑफ पेंटिकल है, मनी की एनर्जी बहुत अच्छी है। मेहनत का रिजल्ट अनडाउटेबली मिलेगा, फ्लो का रिजल्ट जो है अनडाउटेबली मिलेगा। um, थोड़ा सा एक और चीज़ जो मुझे लग रही है, ऐसा हो सकता है कि आप अचानक से सेक्लूडेड फील करें, लाइक आप अचानक से आपको ब्यूटी में, घर की चीज़ों को करने में बहुत इंटरेस्ट हो और आप अचानक से महसूस करें कि मैं कर नहीं पा रही हूँ ये सब क्योंकि काम का प्रेशर बढ़ गया है, या आपकी फैमिली में कोई ऐसा हो जिसको इस चीज़ का बहुत, वाइफ, सिस्टर कोई हो जिसका, जिस मदर जिसको इस चीज़ में बहुत इंटरेस्ट हो और सडनली आप देखें कि वो आ, नहीं कर रही हैं वो सब कुछ, रीज़न बीइंग या तो हेल्थ इशू है या कोई Surgery है या इस तरह का कोई सिचुएशन है, नॉट नेसेसरीली आपकी Surgery हो, um, किस फैमिली में किसी और की फीमेल की किसी Surgery पॉसिबल है जो आपके घर को बना कर रखती है, सजा कर रखती है, तो मदर, सिस्टर, वाइफ, उसकी पॉसिबिलिटी मुझे लग रही है और उसके कारण आपको घबराहट हो वो भी पॉसिबिलिटी लग रही है। तो घबराना नहीं है क्योंकि ये चीज़ जो है वो एक्चुअली होनी थी और ज़रूरी थी और बेहतरी के लिए काम करेगी, तो डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और आपका गाइडेंस जो है वो देखते हैं कि इस महीने के लिए, मई के महीने के लिए आपका क्या गाइडेंस है। तो आपके लिए कार्ड आया है एल्डर। एल्डर का आइडियली मतलब होता है समबडी जो आपसे बड़ा है, समबडी जिस जो उम्र में आपसे बड़ा है, जो आपसे आगे की एनर्जी रखता है। लेकिन एल्डर का मतलब ये भी होता है जहाँ पर आप अपनी पावर में आते हो, आप स्ट्रॉन्ग स्टैंड करते हो, आप लीडरशिप लेते हो, आप लाइट में आते हो। आप यहाँ पर एक स्टैक को बिल्कुल क्लियर देख सकते हो, आप लाइट में आते हो, अपनी इनर डीप विजडम जो है उसको समझते हो और आप समझते हो कि आप लीडर हो और आपको लीड करना है, और ये बहुत बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो इस महीने आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ेंगी, इस महीने आपको डेफिनेटली लीड करना पड़ेगा, इस महीने आपको बहुत लोगों की लाइफ में आप डिफरेंस लेकर आओगे और उसके कारण आपकी लाइफ में भी डिफरेंस आएगा। और बैकग्राउंड में या पास्ट में इस महीने आपको नहीं रहना है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहने वाला है। इसका मतलब है कि आपको लीडर बनकर आगे आना है। अगर आप डर रहे हो, even if it is hard, आपको अपना ट्रुथ जो है वो बोलना है, दूसरों को सपोर्ट करना है, जिसको भी सपोर्ट की ज़रूरत है। ये वक्त है सपोर्ट देने का, सपोर्ट करने का, like an elder, like an like a लीडर सामने आने का, और वो एनर्जी यहाँ पर भी दिखाई दे रही है। कुछ ऐसी चीजें हैं जिनमें आपको लीडरशिप लेनी पड़ेगी, डिस्पाइट ऑफ आप घबरा रहे हो या डिस्पाइट ऑफ आपको कोई डर है किसी को खोने का, किसी चीज के छूटने का, आपको लीडरशिप लेनी पड़ेगी, लेकिन वो लीडरशिप फ्रूटफुल होगी। हैंगमैन की एनर्जी भी वही बोलती है, जहां पर आपको लगता है कि ये तो मुझे मेरे, मेरा अपना गला घोटने जैसा है कि इसके बाद तो मैं क्या करूंगा, मुझसे कुछ नहीं हो पाएगा, मैं स्टक हो जाऊंगा। नहीं, एक्चुअली वो एनर्जी आपके लिए awekening लेकर आएगी। तो कोई बड़ा या डिफिकल्ट डिसीजन हो सकता है इस महीने, लेकिन वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अब नंबर ऑफ द मंथ आपके लिए नंबर 17 है। नंबर 17 नंबर ही धर्म का होता है, जो इंडिपेंडेंट डिटरमाइंड होने के लिए बताता है, जहां पर आप लॉन्ग लाइफ लॉन्ग गोल्स जो हैं उनको फुलफिल करते हो, पास्ट को लेट गो करते हो, natural born leader, new beginning, success. आप अगर देखोगे तो इसके बिल्कुल क्लियर इंडिकेशन है जो आपके कार्ड्स में आई है, वही नंबर आया है। Love, peace, sin and evil सबका नंबर होता है, सब एक साथ कनेक्टेड होते हैं। अब आप अपनी डिजायर कहाँ रखते हो, किस तरफ जाते हो, आप उस रस्सी से एग्जैक्टली वही है कि आप वो रस्सी वहां पर है, अब आप उस रस्सी से फंदा लगाते हो या उस रस्सी से ग्राउंड करते हो या उस रस्सी से अपनी नौका को रोकते हो या उस रस्सी से किसी की जान बचाते हो, दैट इज ऑन यू। वो आपके ऊपर डिपेंडेंट है, वो आपके ऊपर है कि आप इसमें प्यार, पीस, सिन, पाप या इविल किस एनर्जी को लेकर आते हो, सब कुछ आपके ऊपर है। पर पर अगर आप सही डिसीजन लोगे, अगर आप अपने ड्रीम्स को प्रायोरिटाइज करोगे, अपने गोल्स को प्रायोरिटाइज करोगे, सन और केतु की एनर्जी है, बहुत सॉलिड स्ट्रॉन्ग एनर्जी है, क्योंकि इट इज लाइक धर्म के लिए बाकी सबको छोड़ देना, बाकी सब चीजों को छोड़ने का मादा रखना और सही पाथ जो है उसको फॉलो करना, लिटरली बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी है। और अगर आप इस एनर्जी को फॉलो करते, नंबर 17 आपके लिए स्पेसिफिकली अच्छा होने वाला है, नंबर 17, नंबर 8, नंबर 4 ये आपके लिए स्पेसिफिकली अच्छे होने वाले हैं। और अगर आप इस एनर्जी को फॉलो करते हो, अगर आप इस एनर्जी में रहते हो जहां पर आप धर्म का साथ देते हो, सही का साथ देते हो, लाइक अ सन आप शाइन करते हो, बिना इस चीज पे फोकस किए कि आ, आ, क्या हो रहा है, किसको एनर्जी मिल रही है, किसको नहीं मिल रही है, आप अपना 100% देते हो, प्लस खुद पे भी फोकस करते हो, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये महीना आपके लिए बहुत अच्छी बिगिनिंग लेकर आने वाला है। Chakra of the month, chakra of the month इस महीने आपके लिए मैं बोलूंगी ऑल चक्रा कर पाए तो बहुत अच्छा है, ऑल चक्रा नहीं कर पाएंगे अगर आप तो आपने सोलर प्लेक्सस जरूर करना है। सोलर प्लेक्सस यानी मूल, मूलाधारा चक्रा, उसकी मेडिटेशन आपने जरूर करनी है। अग्नि आपकी बैलेंस रहनी चाहिए क्योंकि सन भी है, अग्नि आपकी बैलेंस रहनी चाहिए। और अगर हो सके ना तो आपने इस महीने हर रोज कम से कम 5 मिनट खुद के साथ जरूर बिताने हैं। 5 मिनट आपने मेडिटेशन में, सिर्फ साइलेंस में, अगर और कुछ नहीं करना चाहते हैं, सिर्फ साइलेंस में 5 मिनट जरूर बिताने हैं। और आ, हो सके तो वीडियो औरों तक पहुंचा दीजिए, फीडबैक जरूर दे दीजिए, और अगर अच्छी लगे तो लाइक बटन प्रेस कर दीजिए। Thank you so much, take care, bye bye.